हेलो, आज अपन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे AACC मतलब AACCC की काउंसलिंग, मतलब ayush, ayush counselling. और इस ayush counselling में कौन-कौन सी कॉलेजेस की हम काउंसलिंग करते हैं। ayush counselling में हमको पता है कि इसमें BAMS मतलब bachelor of Ayurveda and medicine and surgery, फिर BHMS, BHMS, उसके बाद में BSMS सिद्धा मेडिसिन होती है, उसके बाद में आता है इसमें BUMS, यहाँ पे यूनानी मेडिसिन की यहाँ पे हम डिग्री करते हैं। ऐसी बहुत सारी डिग्रीज यहाँ पे होती है। उसका ये जो है शेड्यूल आया है और इसके बारे में हम एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो आपको हमको पता लगेगा कि सबसे पहले कोई भी काउंसलिंग प्रोसेस में सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले क्या होता है, रजिस्ट्रेशन होता है। अच्छा, इसमें पहले सीट मैट्रिक्स आएगी कि कौन सी कॉलेज में कितनी सीट है। तो यहाँ पे सीट मैट्रिक्स के बारे में बात की कि verification of tentative seat matrix. तो यहाँ पे ये सीट मैट्रिक्स कितनी तारीख को आ रही है, 27 अगस्त से 28 अगस्त के बीच में ये सीट मैट्रिक्स आ जाएगी। उसके बाद में रजिस्ट्रेशन कराना है, रजिस्ट्रेशन के साथ में पेमेंट करना है, फिर चॉइस फिलिंग करनी है, चॉइस फिलिंग के साथ में चॉइस को लॉक कर देना है। अगर लॉक नहीं भी करोगे तो ऑटो लॉक का भी ऑप्शन इसमें होता है। इसके बाद में प्रोसेसिंग होगा, मतलब आपको सीट मिला है कि नहीं मिला उसकी डेट दी होगी। फिर प-, आपका रिजल्ट आएगा कि कौन सी मेडिकल कॉलेज में आपको सीट मिल गया है। फिर लास्ट में आपको रिपोर्ट कर जाना है, जो कि फाइनली आपको यहाँ पे पहुँच जाना। और लास्ट में क्या होगा, लास्ट में यहाँ पे verification of joining candidate data, मतलब ज-, जिस भी कॉलेज में आप जाओगे उसमें आपका डॉक्यूमेंट जमा होगा और आपको वेरीफाई कर लिया जाएगा कि हाँ आप वही कैंडिडेट है जो हमने बुलाया है। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले रजिस्ट्रेशन शुरू कब से हो रहा है, भाई सीट मैट्रिक्स आने के तुरंत बाद में रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा। कब से हो रहा है, 28 अगस्त से 2 सितंबर तक क्या चलेगा। और ये टाइम जरूर याद रखना आप कि 2 पीएम तक, 2 पीएम यहाँ, यहाँ पे याद रखना। उसके बाद में पेमेंट की फैसिलिटी कब तक अवेलेबल रहेगी, ये शाम 5 बजे तक अवेलेबल रहेगी। इसके बाद में चॉइस फिल कर देना है। अब चॉइस फिल कब करना है आपको, चॉइस फिल देखो दूसरे दिन ही शुरू कर देना है। चॉइस फिल आप कर सकते हैं 29 अगस्त से 2 सितंबर तक आप चॉइस फिल कर सकते हैं। इसका भी टाइम आप यहाँ पे ध्यान रख लेना, ग्यारह, ए, यहाँ पे ग्यारह, ग्यारह पचपन पी एम है, मतलब रात तक हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, चॉइस का फिलिंग कर सकते हैं। उस-, उसके बाद में चॉइस को लॉक भी कर देना है। तो चॉइस को लॉक कब कर देना है आपको, 2 पीएम तक, मतलब आपको 2 बजे तक इस-, इसको चॉइस को लॉक कर देना है। और ये सॉरी 2 बजे से शुरू होगी और रात तक ये चलेगी, किसकी, चॉइस की लॉकिंग चलेगी और 2 सितंबर तक आपकी चॉइस की लॉकिंग चलती रहेगी। फिर आपको सीट, सीट का अलॉटमेंट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वो कब मिलेगी, वो मिलेगी 3 सितंबर को। फिर आपको रिजल्ट मिल जाएगा कि 5 सितंबर को कि कौन सी कॉलेज में आपको सीट मिला है। उसके बाद में आपको रिपोर्ट कर जाना है। रिपोर्टिंग का टाइम आपको, ए, ए, कम से कम 5 से 7 दिन का मिलेगा। तो यहाँ पे देख लो 6 सितंबर से 11 सितंबर तक आपको रिपोर्ट कर जाना है और वहाँ पे जैसे रिपोर्ट करोगे तो 12 सितंबर को आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा।
सेकेंड राउंड जब बेटा यहाँ पे चलेगा, सेकंड राउंड के लिए मतलब, मतलब सेकंड डेज के लिए क्या होगा, तो यहाँ पे सेकंड राउंड के लिए जब सीट मैट्रिक्स फिर से आएगा ना कि कौन कौन से मेडिकल कॉलेज में कितनी कितनी सीट बची है, तो ये आएगा 17 सितंबर से 18 सितंबर को। फिर उसके बाद में तुरंत बाद में 18 सितंबर को क्या हो जाएगी, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन शुरू होगा, पेमेंट शुरू होगा, टाइमिंग आप देख लीजिएगा। और उसके बाद में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, चॉइस फिलिंग। तो चॉइस फिलिंग का देखो डेट यहाँ पे 19 सितंबर से 13 सितंबर, ये ट्वेंटी थर्ड सितंबर तक यहाँ पे चॉइस फिलिंग दिया गया है। और उसके बाद में यहाँ पे दिया गया है सीट अलॉटमेंट कब होगा और आपका रिजल्ट आएगा 26 सितंबर को। आपको रिपोर्ट कर जाना है 27 सितंबर से 3 अक्टूबर तक और 4 अक्टूबर को आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर लिया जाएगा। उसके बाद में जब नेक्स्ट राउंड फिर से चलेगा तो आपको यहाँ पे फिर से सीट मैट्रिक्स मिलेगी 7 अक्टूबर को। 7 अक्टूबर से 8 अक्टूबर को आपको सीट मैट्रिक्स मिल जाएगी। उसके बाद में 9 अक्टूबर से लेके 14 अक्टूबर तक आपको रजिस्ट्रेशन करवा देना है और उसके बाद में पेमेंट्स भी यहाँ पे आपको जमा करवा देना है। टाइमिंग फिर से आप जरूर देख लीजिएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है थर्ड राउंड में, फिर आपको यहाँ पे 10 अक्टूबर से 14 अक्टूबर तक चॉइस को लॉक कर देना है। फिर आपको सीट का, सीट के बारे में, अलॉटमेंट के बारे में जानकारी मिलेगी। फिर या, फिर यहाँ पे 17 अक्टूबर को आपको रिजल्ट मिल जाएगा। 18 अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक आपको रिपोर्टिंग कर जाना है और 23 अक्टूबर को आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का टाइम मिल जाएगा। इसके बाद में लास्ट राउंड जिसे अपन स्टो वैकेंसी राउंड बोलते हैं, भाई ये सारा का सारा शेड्यूल किसके लिए आया है, गवर्नमेंट और प्राइवेट मेडिकल कॉलेज दोनों के लिए आया है। तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में लास्ट जो स्टो वैकेंसी राउंड या फिर फोर्थ राउंड जिसे अपन बोल सकते हैं, उसमें वेरिफिकेशन के लिए जो सीट मैट्रिक्स वो 25 अक्टूबर को आएगी। 25 अक्टूबर के बाद में 28 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक आपको रजिस्ट्रेशन या फिर पेमेंट करवा देना है। ये दोनों प्रोसेस साथ में ही होती है। उसके बाद में आपको चॉइस को लॉक कर देना है और चॉइस फिलिंग कर देनी है। तो चॉइस फिलिंग कब होगी, यहाँ पे देख लो नेक्स्ट डे ही शुरू हो जाएगी। 29 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक यहाँ पे चॉइस फिलिंग होगी। चॉइस को लॉक करने का टाइम भी आप जरूर देख ले। चॉइस कई बार लॉक नहीं करते हैं तब भी आपको लॉक कर देना है, क्योंकि ध्यान से आपको यहाँ पे प्रोसेसिंग करनी है। उसके बाद में सीट अलॉटमेंट 1 नवंबर को, सीट का रिजल्ट पब्लिकेशन आपको 2 नवंबर को मिलेगा। आपको रिपोर्टिंग कर जानी है 3 नवंबर से 7 नवंबर, मतलब अब की बार आपको 4 ही दिन मिल रहा है, मतलब लास्ट राउंड तक जब तक जाएंगे तो आपको रिपोर्टिंग टाइम थोड़ा सा कम मिलेगा। अब यह 2 4 5 दिन जितने भी दिए जा रहे हैं ना, ये इसलिए दिए जा रहे हैं क्योंकि आप अपने घर से निकल के इंडिया के किसी भी कोने में पहुंच जाए तो 3-4 दिन में आप आराम से पहुंच सकते हैं, इसलिए ये आपको 3-4 दिन का या फिर 5 दिन का टाइम देते हैं। फिर वहां पे जाने के बाद में नौ से आठ से 9 नवंबर तक आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर लिया जाएगा। और <coughs> इसके बाद में स्ट्रो vacancy round S V R second government और गवर्नमेंट एडेड मेडिकल कॉलेज के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है। लास्ट राउंड मतलब पांचवा राउंड भी यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं। जिन बच्चों को सीट नहीं मिली उनको लास्ट में no registration no choice filling, मतलब जिनका रजिस्ट्रेशन पहले हो गया है यहाँ पे कौन से राउंड तक, देखो इस इस राउंड में भी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन तो है, देखो यहाँ पे स्टॉप वैकेंसी राउंड तक रजिस्ट्रेशन है, तो रजिस्ट्रेशन अब यहाँ पे नहीं होगा। अब सीधा सीधा क्या होगा, चॉइस फिलिंग होगा, चॉइस का लॉकिंग होगा, सीट अलॉटमेंट होगा और फिर आपको रिपोर्ट कर जाना है। और इसके साइट, ये जो साइट है ना, आप साइट, साइट डाल के देखोगे तो शेड्यूल ये जो है W W dot A A C C C dot G O V dot in, इस पर डाल के देखोगे तो ये पूरा शेड्यूल आपको सीधा सीधा मिल जाएगा। इसमें, इसमें ज़्यादा आपको वर्कलोड की ज़रूरत है नहीं। इसके बाद में अ-, अगर आपको medical college, B M S medical college, B H M S medical colleges की अलग अलग मेडिकल कॉलेज, अलग अलग स्टेट वाइज कट ऑफ कैसे जाएगी वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, आने वाले वीडियो में जरूर बताऊंगा। फिर भी आपको कोई भी डाउट है यहाँ पे समझने में या फिर किसी कॉलेज की, अ, सीक्वेंस सेट करने में, ऑल इंडिया काउंसलिंग हो चाहे स्टेट की काउंसलिंग हो, तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करके पूछ सकते हैं। Okay, thank you.